क्लास सेवन का सेवन ही लेसन है, उसको पढ़ना है और लेसन का नाम है responsible KING, जिम्मेदार राजा। Once upon a time there was a king who lived in a palace on the banks of river. Once upon a time, एक समय की बात है। वंस अपान ए टाइम का मतलब होता है एक समय की बात है। देयर वाज ए किंग, कहीं एक राजा था। जब कहीं राजा था या कोई शेर था या कुछ था तो देर से शुरू होता है। जैसे देर वाज ए किंग यहाँ लिखा है, जैसे देर वाज ए लायन, एक शेर था। There was a lion in the jungle, तो ऐसे देर से शुरू होता है। तो देर वाज ए किंग, एक राजा था। एक बार, एक बार एक राजा था, हु लिव्ड, जो रहता था, इन ए पैलेस, महल में, on the banks of river, नदी के किनारे, नदी के किनारे बैंक्स कहाँ था? There was a king who lived in a palace, एक राजा था जो रहता था पैलेस, महल में, on the bank of river, नदी के किनारे। अब दोनों किनारों पर तो महल हो नहीं सकते, हो सकता एक महल दो किनारों पर कैसे होगा? तो बैंक ऑफ रिवर, नदी के किनारे पर रहता था एक महल में। ही वाज अनहैप्पी, वह प्रसन्न, अप्रसन्न था। हैप्पी मीन्स प्रसन्न, अनहैप्पी माने अप्रसन्न, यानी खुश नहीं था, प्रसन्न नहीं था। बिकॉज, क्योंकि the people of his kingdom, क्योंकि उसके साम्राज्य के जो पीपुल थे लोग, किंगडम माने राज, जहाँ तक उसका राज फैला हुआ था उसको किंगडम कहा जाता है। किंग-, किंगडम माने राज्य होता है, जहाँ तक राजा की टेरिटरी हो, क्षेत्र हो, जितनी दूर तक उसकी जागीर हो। तो the people of his kingdom, उसके राज्य के लोग, वेर इरिस्पॉन्सिबल, कैसे थे? इरिस्पॉन्सिबल थे, रिस्पॉन्सिबल नहीं थे, जिम्मेदार नहीं थे, इरिस्पॉन्सिबल थे, यानी गैर जिम्मेदार थे। ही वाज अनहैप्पी, वह प्रसन्न नहीं था या वह अप्रसन्न था, बिकॉज, क्योंकि the people of his kingdom, क्योंकि उसके राज्य के लोग, वेर इरिस्पॉन्सिबल, गैर जिम्मेदार थे, जिम्मेदार नहीं थे। Every time he went out, every time, every माने प्रत्येक, टाइम माने बार, समय, तो एवरी टाइम प्रत्येक समय, यानी जब तक, ही वेंट आउट हो जाया करता, जाता था, इन हिज चैरियट, अपने रथ में बैठकर, चैरियट माने रथ होता है। ही यूज टू सी, और वो देखा करता था, यूज टू सी देखा करता था, यूज टू गो जाया करता था, तो ही यूज टू सी वो देखा करता था, स्टोन्स पत्थरों को, एंड रबिश और कूड़ा करकट को, लाइंग पड़ा हुआ, ऑन द रोड्स सड़कों पर।
क्या होता था? हर बार जब कभी वो जाता था आउट, बाहर, इन his chariot, अपने रथ में बैठकर, ही यूज टू सी, वो देखा करता था, स्टोन्स, छोटे छोटे पत्थर, बड़े बड़े पत्थर पड़े हैं सड़कों पर, एंड रबिश, और कूड़ा करकट पड़ा है, लाइंग मीन्स पड़ा है, ऑन the roads, सड़कों पर पड़ा है। एवरी टाइम ही सेल्ड, कभी कभार वो जाता था कहाँ, इन his boat, अपनी नाव में बैठ करके सेल्ड करता था। सेल माने नाव का खेना। कभी कभी वो नाव नवैया करता था या नौका विहार करता था या नाव में बैठकर खेते हुए जाता था। ही फाउंड, और वो पाता था, the river very dirty, और नदी को कैसे पाता था? वेरी डर्टी, बहुत ही गंदी। डर्टी, डर्ट माने गंदगी और डर्टी माने गंदी। अलास, अब जब नदी को और सड़कों को इस प्रकार से देखता था, सड़कों को, सड़कों पर कूड़ा करकट पड़ा हुआ है, सड़कों पर पत्थर पड़े हुए हैं, तो उसको बहुत तकलीफ होती थी। तो एक दिन उसने कहा, अलास, खेद है। अलास का मतलब दुख की बात है। Why, why are my people so so irresponsible, मेरे जो लोग हैं, मेरी जो जनता है, प्रजा है, पीपुल माने लोग, उस ज़माने की बात है जब राजा लोग होते थे तो जो लोग होते थे वो जनता, उनको प्रजा कहा जाता था। अब तो जनता कहा जाता है, अब सरकार है और लोग हैं, और तब राजा होता था और बाकी प्रजा होता था, तो पीपल माने प्रजा भी होता है। तो why are my people, क्यों मेरी जनता, क्यों मेरे लोग, क्यों मेरी प्रजा सो इररिस्पांसिबल, इतनी गैर जिम्मेदार क्यों है मेरी प्रजा, इतनी जुम्मे गैर जिम्मेदार why are क्यों है। क्योंकि क्वेश्चन मार्क लगा है तो प्रश्नवाचक से शुरू हुआ है। Why are my people, क्यों है मेरे लोग, क्यों है मेरी प्रजा, सो इररिस्पांसिबल, इतनी गैर जिम्मेदार। ही मोन्ड, उसके अंदर से तड़प उठती है, तो कराह उठती है, तो वो उसके एक तड़प उठती है, वो एक गहरी सांस लेता है, आह भरता है। Why do they not keep the roads clean, why do they not keep, क्यों नहीं रखते हैं लोग, दे माने वे लोग, दे माने वे, वे माने जनता। Why do they not keep, वे क्यों नहीं रखते हैं, the roads, सड़कों को, क्लीन, साफ सुथरी, वे सड़कों को साफ सुथरी क्यों नहीं रखते हैं, गैर जिम्मेदारी कारण है। ही थॉट, वो सोचता था या उसने सोचा, फॉर ए व्हाइल, थोड़ी देर तक, थोड़ी देर तक वो सोचता रहा। एंड सेड, और कहा, I must teach them, मुझे उन्हें पढ़ाना चाहिए। टीच माने पढ़ाना, देम माने उन्हें, उन्हें माने लोगों को। I must, must माने चाहिए, तो I must teach, मुझे पढ़ाना चाहिए, पढ़ाना चाहिए माने सिखाना चाहिए, शिक्षा देनी चाहिए। तो मुझे शिक्षा देनी चाहिए देम, उन लोगों को, यानी अपनी प्रजा को, लोगों को, ये लेसन, एक पाठ, एक पाठ की शिक्षा देनी चाहिए। वन नाइट, एक रात, ही टुक ए बैग, वन नाइट, एक रात, ही टुक, उसने लिया ए बैग, एक थैला, ऑफ गोल्ड कॉइन्स, सोने के सिक्कों का। एक ऐसा थैला लिया, बैग लिया जिसमें गोल्ड कॉइन्स थे, सोने के जिसमें सिक्के भरे थे। विद हिम, अपने साथ, एंड वेंट टू, और चला गया टू the main road, और कहाँ चला गया? मेन रोड पर, मुख्य सड़क पर। मेन रोड का मतलब होता है मुख्य सड़क, जो बड़ी वाली सड़क है जिस पर लोग ज़्यादा चलते हैं, तो मेन रोड पर चला गया। हिज वजीर, वजीर का मतलब होता है मंत्री से। आज जो है मंत्री उनको मिनिस्टर भी कहा जाता है, लेकिन तब वाले मंत्री वो अपने पसंद का रखता था जिनसे वो सलाह लेता था। तो his wazir was also with him, उसका वजीर भी उसी के साथ था। आल्सो माने भी, विद माने साथ। His wazir was also with him, उसका वजीर यानी राजा का वजीर उनके साथ ही था। He saw a pit in the middle of the road. He saw, उसने देखा, किसने? राजा ने देखा। ही सा ए पिट, उसने देखा एक पिट, एक गड्ढा, गड्ढा, इन the middle, बीच में, ऑफ the road, सड़क के, सड़क के बीचों बीच में क्या देखता है राजा? एक पिट देखता है। पिट मीन्स गड्ढा। ही पुट, उसने रख दिया, पुट मीन्स रख दिया, पुट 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 तीनों एक ही होते हैं फॉर्म। पुट माने रखता है, पुट माने रख दिया, तीनों फॉर्म एक ही होती हैं। तो ही पुट, उसने रख दिया the gold coins, सोने के सिक्कों को, इन it, इसमें, इसमें मीन्स गड्ढे में। Then the king, तब राजा, एंड the वजीर, और वजीर, कवर्ड, ढक दिया। तब राजा और वजीर मिलकर के ढक दिया। क्या ढक दिया? पिट, गड्ढे को, विद ए बिग स्टोन, एक बड़े स्टोन से, बड़े पत्थर से। पत्थर बड़ा था तो राजा या वजीर अकेले नहीं उसको रख सकते थे, इसलिए दोनों उसको रोल्ड आउट करते, क्या करते, उसको पलटते हुए लाते हैं और फिर उसी गड्ढे पर रख देते हैं, दो लोग रख देते हैं। नेक्स्ट डे, अगले दिन, नेक्स्ट डे, अगले दिन, ये मैन केम, एक आदमी आया, along the road, along the road सड़क पर, अलांग लिखा जाता है, सड़क पर होकर, सड़क से, along the road, along the road याद रखना, अलांग the road. अगले दिन एक आदमी उसी सड़क से आया, इन his cart, अपनी गाड़ी में। कार्ट का मतलब गाड़ी से होता है, किसी प्रकार की गाड़ी होगी उसमें बैल जुते होंगे या घोड़ा जुता जोता होगा, तो कार्ट से आया। जैसे बुलक कार्ट माने बैलगाड़ी, हॉर्स कार्ट माने रथ, घोड़ा गाड़ी। तो नेक्स्ट डे अगले दिन ये मैन केम, एक आदमी आया अलांग द रोड, उसी सड़क पर, उसी सड़क से, इन his cart अपनी गाड़ी में बैठकर, which was full of coal, जो गाड़ी, जिस गाड़ी में वो बैठ कर आया वो गाड़ी काहे से फुल थी, काहे से भरी थी? कोल से। कोल मीन्स कोयला, कोयला, कोयले से भरी थी वो गाड़ी। ही सा, उसने देखा, द बिग स्टोन, उस बड़े से पत्थर को, इन द मिडिल, बीच में, ऑफ द रोड, सड़क के। उस आदमी ने जो गाड़ी पर कोयला लाद कर आया था उसने क्या किया, उसने देखा उस बड़े पत्थर को जो सड़क के मिडिल में पड़ा था या रखा था। But he was not worried about it, लेकिन उसके ज-, उसको जरा भी वरी नहीं हुई। वरी माने चिंता। But he was not worried about it, लेकिन उसने इसकी जरा भी चिंता नहीं की, पड़ा है तो पड़ा है। He drove his cart round the stone, he drove, उसने हाँक दिया, हाँक दिया माने चला दिया, ड्राइव माने चलाना और हाँकना। अगर कोई मोटर है, कोई कार है, बस है, ट्रक है तो उसको ड्राइव किया जाता है, लेकिन जो घोड़ा गाड़ी, बैलगाड़ी होती है उसको गांव में हाँकना कहते हैं। तो ही ड्रो his cart, उसने अपनी गाड़ी हाँकी, गाड़ी चलाई, राउंड द स्टोन, पत्थर से राउंड करके, राउंड कर, राउंड माने गोल, यानी पत्थर से घुमा कर, मोड़ कर, पत्थर से मोड़ कर उसने गाड़ी ड्रॉ कर दिया, चला दिया। हाँ देखिए, तो गाड़ी वाला जो निकला था और बीच रास्ते पर जो पत्थर पड़ा हुआ था उसको पलट नहीं पलटा और उसको थोड़ा हट करके राउंड करके वो निकाल दिया, ले लेकर चला गया अपना गाड़ी। फिर क्या हुआ, then another man came along with a flock of sheep and goats. उसके बाद क्या हुआ है, अनदर मैन, एक दूसरा आदमी केम आया, अलांग विद ए फ्लॉक, उसी अलांग का मतलब उसी रास्ते से आया, विद ए फ्लॉक एक झुंड के साथ, फ्लॉक मतलब झुंड, समूह जिसमें ज़्यादा हों, ऑफ सीप एंड गोट्स, भेड़, भेड़ें और गोट्स और बकरियों के, यानी गोट्स माने बकरियां और सीप माने भेड़ और भेड़ें दोनों होता है। सीप का एक वचन और बहुवचन वही होता है। सीप का मतलब भेड़ और सीप का मतलब भेड़ें, तो भेड़ों और बकरियों के फ्लाक के साथ, फ्लाक मतलब झुंड के साथ, भेड़ और बकरियों के झुंड के साथ उसी सड़क से एक दूसरा आदमी भी निकला। The man did not pay attention, उस आदमी ने भी, वो जो भेड़ी और बकरी का समूह लेकर निकला था, उस आदमी, वो आदमी भी did not pay attention, उसने भी ध्यान नहीं दिया। अटेंशन का मतलब ध्यान, अटेंशन का मतलब ध्यान होता है, बाहर का ध्यान, और भीतर के ध्यान को मेडिटेशन कहते हैं, और बाहर के ध्यान को अटेंशन कहते हैं। तो the man did not pay attention, उसने ध्यान नहीं दिया, टू it, इस, इस पर या इसको, इसकी ओर, एंड ड्रो his flock, और वह भी अपना झुंड जो है भेड़ बकरियों का क्या किया, ड्रॉ, हाँकता रहा। द अदर साइड, दूसरे तरफ, ऑफ स्टोन, स्टोन के पत्थर के, पत्थर के दूसरे तरफ अपने फ्लाक को, अपने उन भेड़ बकरियों के फ्लाक को, झुंड को बाहर दूसरी तरफ से वो ड्रॉ कर गया, ड्राइव कर गया, यानी हाँक लिया, हाँक ले गया, निकाल ले गया, चला ले गया। फिर से देख लो, the man did not pay attention to it, इस गड्ढे पर, इस पत्थर पर उस आदमी ने भी ध्यान, अटेंशन नहीं दिया। एंड ड्रॉ, और चला ले गया, ये हाँक ले गया, his flock, अपने फ्लाक को, अपने झुंड को। काहे का झुंड? बकरी और भेड़ों का झुंड, उसको एक किनारे से, साइड से निकाल ले गया। मेनी अदर पीपुल, बहुत से अन्य लोग, also passed away, passed along the same road, बहुत से अदर अन्य पीपुल लोग, बहुत से, मेनी माने बहुत से, बहुत से अन्य लोग आल्सो भी, पास्ड, पास्ड माने गुजर गए, निकल गए, अलांग the same road, उसी, सेम मीन्स उसी, रोड सड़क से, उसी सड़क से बहुत से अन्य लोग भी पास्ड यानी निकल गए, गुजर गए। बट ऑल ऑफ देम, लेकिन उसमें से ऑल सभी, लेकिन वे सब लोग यानी उसमें से सभी लोग, वेयर सो इरिस्पॉन्सिबल, उसमें से सभी लोग थे, क्या थे, सो इतने, सो मीन्स इतने, इरिस्पॉन्सिबल गैर जिम्मेदार, दैट की दे did not bother, क्योंकि उन्होंने क्या किया, did not bother, उन्होंने कोई फिक्र नहीं की, कोई चिंता नहीं की, कोई परेशानी नहीं ली, टू रिमूव हटाने की, the stone पत्थर को, पत्थर को रिमूव करना, रिमूव माने होता है हटाना, पत्थर को हटाने की किसी ने भी तकलीफ नहीं उठाना चाहा। फाइनली आखिरकार, अंततोगत्वा, फाइनली आखिरकार क्या हुआ, the king called all the people, आखिर में जब वो पत्थर पड़ा ही रहा, फिर राजा एक दिन आया और फिर देखा वो पत्थर पड़ा है वहीं का वहाँ जो कहते हो, तो किंग ने क्या किया, king called all the people, राजा ने उन सभी लोगों को बुलाया, ऑफ his kingdom, अपने राज्य के, अपने राज्य में रहने वाले लोगों को बुलाया, एंड सेड और कहा, जब राजा ने देखा वो पत्थर ज्यों का त्यों पड़ा है तो उसने क्या किया? The king called out, called all the people, राजा ने बुलाया सभी लोगों को, ऑफ his kingdom, अपने राज्य के, एंड सेड, और कहा, कम, आओ, let us remove the stone from the road. क्या करते हैं? Let us remove, आओ हटाते हैं, the stone, पत्थर को, फ्रॉम the road, सड़क से, सड़क से पत्थर को हटाते हैं या हटा दें। लेट का मतलब देना दो, let us लिखा है ये, let us remove, आओ हटाएं, the stone, पत्थर को, फ्रॉम the road, सड़क से। आओ सब लोग सड़क से पत्थर को हटा दें या हटाएं। जैसे let us go, come let us go, आओ हम सब चलें। तो आप सब लोग आओ और क्या करें? Let us remove the stone from the road, सड़क से स्टोन को, पत्थर को रिमूव कर दें, रिमूव माने हटा दें। पीपल वेयर स्टन्ड, लोग तो स्तब्ध रह गए, अवाक रह गए, आश्चर्यचकित हो गए, अचंभित रह गए। पीपल वेयर स्टन्ड, लोग क्या हुए? स्तब्ध रह गए, उनके बोल नहीं फूट रहा है। तो पीपल वेयर स्टन्ड, लोग चकित हुए, टू सी, देखकर, the gold coins, सोने के सिक्कों को, इन the pit, गड्ढे में। When they rolled the stone away, जब उन लोगों ने क्या किया? रोल्ड the stone away, जब उन लोगों ने पत्थर को क्या किया? रोल्ड अवे, रोल का मतलब होता है पलटना, अवे माने दूर। जब उसको पलट करके पत्थर को दूर किया, यानी जब पत्थर को पलटा, हटाया, तब क्या पाया? गड्ढे को, गड्ढे में थे गोल्ड के कॉइन्स, सोने के सिक्के। तो पीपल वर स्टन्ड, लोग जो थे वो हक्का बक्का रह गए, टू सी, देख करके, the gold coins, सोने के सिक्के, इन the pit, गड्ढे में। When they rolled the stone away, जब लोगों ने पत्थर को क्या किया? रोल्ड अवे किया, यानी हटाया या लुढ़का करके दूर किया। लुक, देखो, there were gold coins, देखो गोल्ड कॉइन्स थे, वेयर माने थे, gold coins, under the stone, पत्थर के नीचे, पत्थर के नीचे सोने के सिक्के थे। तो there were gold coins under the stone, पत्थर के नीचे क्या थे? गोल्ड कॉइन्स थे, सोने के सिक्के थे। बट नो वन, लेकिन किसी ने नहीं, बादर्ड, तकलीफ उठाई, टू रिमूव, हटाने की, the stone, पत्थर को, लेकिन पत्थर को हटाने की किसी ने तकलीफ नहीं उठाई। बादर माने तकलीफ उठाना, चिंतित होना, परेशान होना, लेकिन किसी ने परेशानी नहीं उठाई। किस बात की? टू रिमूव द स्टोन, पत्थर को रिमूव करने की, हटाने की। सो नो वन डिजर्व्स, इसलिए कोई पात्र नहीं है। डिजर्व का मतलब पात्र होना।
These gold coins, इन सोने के सिक्कों का कोई पात्र नहीं है। पात्र का मतलब किसी को ये सोने के सिक्के नहीं मिलेंगे, नहीं मिलने चाहिए। अगर कोई हटाया होता तो बिना दिए ही उसको मिल जाते, वो पात्र बन जाता। डिजर्व माने पात्र होना, तो सो नो वन डिजर्व्स, इसलिए कोई पात्र नहीं है these gold coins, इन सिक्कों का हकदार नहीं है। डिजर्व माने पात्र होना या हकदार होना। So no one deserves these gold coins, इसलिए इन सोने के सिक्कों का कोई पात्र नहीं है, कोई हकदार नहीं है। Had you have been responsible, had you, had you been responsible and removed the stone, the gold coins would have been yours, the king said to his people. The king said to his people. ये वाक्य सबसे बाद में आया है। देखिए, राजा ने कहा टू his people, अपनी प्रजा से, अपने लोगों से। राजा ने अपने, अपने लोगों से कहा, king said to his people. The king said to his people माने राजा ने अपनी प्रजा से कहा। क्या कहा देखिए, क्या कहा? हैड you been responsible, यदि तुम रिस्पॉन्सिबल हैड बीन रहे होते, यदि तुम जिम्मेदार होते, जिम्मेदार रहे होते, जिम्मेदारी निभाने की आदत डाली होती, हैड you been responsible, यदि तुम जिम्मेदार रहे होते, एंड रिमूव्ड the stone, और पत्थर को हटा दिया होता, the gold coins would have been yours, तो ये सोने के सिक्के वुड have been yours, तो ये सोने के सिक्के तुम्हारे होते, यानी तुम्हारे हो जाते। Had you been responsible and removed the stone, यदि तुम जिम्मेदार रहे होते और पत्थर को हटा दिया होता, the gold coins, तो सोने के सिक्के वुड have been yours, तो सोने के सिक्के तुम्हारे हुए होते। The king said to his people, यह बात राजा ने किससे कहा? अपनी पीपुल से, अपने लोगों से। The king ordered, राजा ने आदेश दिया, हिज वजीर, अपने वजीर को, वजीर का मतलब बताया ना मंत्री, अपने मंत्री को, टेक the gold coins, ले चलो गोल्ड कॉइन्स, ले चलो सोने के सिक्के, टू my palace, मेरे महल को। आफ्टर हियरिंग, आफ्टर माने बाद में, हियरिंग माने सुनकर, हियरिंग माने सुनकर, सुनने के बाद, यानी यह बात सुनने के बाद, दिस माने यह, यह बात सुनने के बाद, the people, जो वहाँ के लोग जो इकट्ठा हुए थे, वो जो प्रजा थी, फेल्ट असेम्ड, फेल्ट असेम्ड का मतलब शर्मिंदगी महसूस की, यानी शर्मिंदा हुई।
फेल्ट माने महसूस किया, अनुभव किया, लगा उनको, क्या लगा? असेम्ड, शर्मिंदगी लगी, यानी शर्मसार हुए, यानी उनको बहुत शर्म महसूस हुई। एंड सारी, और सारी भी हुए, टू माने भी, और सारी भी हुए, और उनको खेद भी हुआ। तो आफ्टर हियरिंग दिस, यह सुनकर, यह बात सुनकर के राजा की, द पीपल फेल्ट असेम्ड, लोग क्या हुए? शर्मिंदा हुए। एंड सारी, और सारी भी हुए, और दुखी भी हुए। टू, टू मतलब भी। And promise to be responsible citizens, और प्रॉमिस किया, प्रॉमिस माने वादा किया, वचन दिया, मन है मन सोचा, मन है मन प्रतिज्ञा की। एंड प्रॉमिस्ड, और वादा, वादा किया यानी वचन दिया यानी प्रतिज्ञा की, टू बी रिस्पॉन्सिबल, जिम्मेदार होने की, जिम्मेदार सिटीजन होने की, नागरिक होने की। इसलिए जिम्मेदार होने की उन्होंने क्या किया, जिम्मेदार नागरिक बनने की उन्होंने प्रॉमिस, प्रॉमिस किया, वादा किया यानी प्रतिज्ञा की। देखिए, write true और false for the given statements, दिए हुए कथनों के, ए, लिखना है तुमको ट्रू और फॉल्स, यानी जो सही हैं उनके लिए ट्रू लिखना है और जो वाक्य इसमें से जो कथन गलत हैं, स्टेटमेंट जो गलत लिखे हैं उनके लिए तुमको लिखना है फॉल्स। तो द किंग लिव्ड, राजा रहता था, इन ए पैलेस, एक महल में। तो ये बात सही है, राजा तो रह, महल में रहते ही थे, जब राजाओं का ज़माना था तो राजा लोग महल में ही रहते थे, वो भी रहता था। तो the king lived in a palace, true है बात, ट्रू का मतलब सत्य है। His people were responsible, उसकी जनता, उसकी प्रजा जो थी, वेयर रिस्पांसिबल, जिम्मेदार थी। उस राजा की प्रजा रिस्पांसिबल थी, जिम्मेदार थी? नहीं, गलत, इररिस्पांसिबल थी, गैर जिम्मेदार थी, तो ये फॉल्स है, तो फॉल्स के लिए एफ लिख देना है। द किंग वांटेड, राजा चाहता था, टू टीच, पढ़ाना, ए लेसन, एक पाठ, टू द पीपल, अपने लोगों को। राजा अपनी जनता को, अपने प्रजा को एक पाठ पढ़ाना चाहते थे, एक सबक देखना, देना चाहती थी, देना चाहता था। तो राजा क्या था? द किंग वांटेड, राजा चाहता था, टू टीच, सिखाना या पढ़ाना, ए लेसन, एक पाठ, टू द पीपल, अपने प्रजा को। सही है, ट्रू, सही है। द पीपल रिमूव्ड, लोगों ने रिमूव किया, हटा दिया, लोगों ने हटा दिया, द स्टोन, पत्थर को, फ्रॉम द मिडिल, बीच से, ऑफ द रोड, सड़क के, सड़क के बीच से लोगों ने पत्थर को हटा दिया था? नहीं, गलत है, फॉल्स।
फॉल्स मान मतलब क्या होता है? गलत बात, झूठ बात। The king gave the gold coins, राजा ने दे दिया, गेव मीन्स दे दिया। The king gave the gold coins, राजा ने दे दिया सोने के सिक्के टू the people, प्रजा को, लोगों को। सोने के सिक्के राजा ने प्रजा को दे दिया था? नहीं दिया था, खुद अपने खजाने को ले चला गया था। तो ये भी फॉल्स है। People felt ashamed and sorry, लोग शर्मिंदगी महसूस किया, यानी लोगों ने क्या किया? लोग शर्मिंदा हुए एंड सॉरी और दुखी हुए। लोग क्या हुए? शर्मिंदा और असेम्ड माने शर्मिंदा और सॉरी माने दुखी, दुखी हुए। ये बात सच है, यहाँ पर टी लिख देना है। लर्न सीखिए, लर्न मीन्स सीखना, याद करिए या सीखिए। लर्न मीन्स याद करना या सीखना। The following names, following माने निम्नलिखित यानी नीचे लिखे गए, नेम्स माने नाम, नीचे लिखे गए नामों को याद कीजिए। फॉर ग्रुप्स ऑफ एनिमल्स, जो पशु दिए हुए हैं उनके जो ग्रुप हैं उनके नाम इधर दिए हुए हैं, यानी पशुओं के जो ग्रुप होते हैं, ग्रुप माने समूह, ग्रुप का मतलब समूह जिसमें तमाम हो, काफ़ी लोग, काफ़ी संख्या जिनमें हो, उनको ग्रुप कहा जाता है। तो पशुओं के ग्रुप जो हैं उनके लिए नाम दिए गए हैं नीचे, उनको लर्न कर लीजिए, याद कर लीजिए। देखो ये इधर जो हैं पशुओं के नाम हैं, एनिमल हैं, और उनके ग्रुप जो बन जाते हैं वो जब कई मात्रा में, कई लोग, कई संख्या में जब एकत्र होते हैं, एक जगह होते हैं, तो उनको ग्रुप में कहा जाता है। ग्रुप में नाम बदल जाता है उनको। जैसे सीप, सीप माने हमने बताया था कि भेड़ होता है और भेड़ें होता है, यानी एक वचन और बहुवचन दोनों के लिए सीप लिखा जाता है। तो सीप माने भेड़ या भेड़ें, और बर्ड्स और पक्षी, यानी कई पक्षी, और उनका जब तमाम एक झुंड होता है उसको इंग्लिश में फ्लाक कहते हैं। फ्लाक का मतलब होता है सीप का यानी भेड़ का और बकरियों का और पक्षियों का समूह। तो फ्लाक माने क्या होता है? पक्षियों का या भेड़ों का या बकरियों का समूह, यानी फ्लाक ऑफ बर्ड्स। ये फ्लाक ऑफ बर्ड्स माने एक पक्षियों का झुंड। तुमने देखा होगा कभी-कभी एक जगह पर कई पक्षियां एक पेड़ पर या एक ज़मीन पर के टुकड़े पर या कहीं भी उड़ती हुई, तो फ्लाक में देखा होगा, फ्लाक माने झुंड के झुंड में। फिर देखिए बीज, बी माने मधुमक्खी, और बीज मधुमक्खी बहु बहुवचन, बी का बहुवचन बीज, बहुत सी मधुमक्खी। तो बहुत सी मधुमक्खियाँ जब एक साथ होती हैं, जैसे छाता में, छत्ता क्या होता है मधुमक्खियों का, उसमें भी एक साथ होती हैं। और फिर कभी-कभी तुमने उनको उड़ते हुए देखा होगा, ज़मीन से ऊपर की ऊंचाई में, आकाश से उड़ते हुए जाते हुए झुंड के झुंड में। गांव के बच्चे अवश्य देखा होगा कि मधुमक्खियाँ जब उड़ती हैं एक छाता से पुरान वहाँ पर हट जाती हैं, दूसरी जगह उनको छत्ता लगाना होता है, तो वह पूरे झुंड के झुंड, उनकी जो एक मक्खी होती है, रानी मक्खी कहते हैं, वो आगे चलती है, पीछे पूरा झुंड चलता है, तो उसको स्वार्म कहा जाता है। स्वार्म माने क्या होता है? मधुमक्खियों का झुंड, यानी बहुत से मधुमक्खियाँ एक साथ और एक स्वभाव से जब भागती हैं, चलती हैं या एकत्र होती हैं, उनको स्वार्म कहा जाता है। तो मधुमक्खियों के झुंड को क्या कहा जाता है? स्वार्म। आंट्स, अंट्स चींटियाँ और रैबिट, और रैबिट खरगोश। खरगोश जब झुंड में होते हैं या चींटियाँ जब झुंड में होती हैं तो उनको कॉलोनी कहा जाता है। कॉलोनी क्या कहा जाता है? कॉलोनी। वैसे कॉलोनी माने नई बस्ती होता है, जहाँ कुछ नई बस्ती, नए घर बनते हैं, लोग रहने लगते हैं, उसको भी कॉलोनी कहते हैं। लेकिन कॉलोनी कहते हैं चींटियों के और खरगोशों के झुंड को। फिर देखिए एलिफेंट, एलिफेंट मीन्स हाथी, और हाथी जब झुंड के झुंड में होते हैं तो उनको हर्ड कहा जाता है। इसी प्रकार herd, herd, herds of deer यानी उनके हिरणों के झुंड और हाथियों के झुंड, इनको हर्ड कहा जाता है, झुंड को, समूह को। फिर लायंस, जब शेर होते हैं एक साथ झुंड के झुंड में, तब उनको प्राइड कहा जाता है। वैसे तो प्राइड माने घमंड होता है, गर्व होता है, घमंड करना। और फिश माने मछली, और फिश का जो, मछलियों का जो समूह होता है नदियों में, तालाबों में, सागरों में, उसको क्या कहते हैं? स्कूल कहते हैं। स्कूल ऑफ फिश। फिश का मछ, फिश माने मछली, मछली और मछलियाँ दोनों होता है। फिश माने एक मछली और फिश माने बहुत सी मछली, यानी फिश का एक वचन और बहुवचन एक ही रहता है। तो स्कूल ऑफ फिश क्या मतलब हुआ? मछलियों का समूह, मछलियों का झुंड। और ये क्या लिखा है? डॉग्स। डॉग्स जो कुत्ते होते हैं वे जब समूह में होते हैं तो उनको क्या कहा जाता है? पैक कहा जाता है। पैक ऑफ डॉग्स। ये पैक ऑफ डॉग्स माने कुत्तों का एक दल या समूह।